नमस्ते recording club, मैं आरसी संदीप हाजिर हूँ देर रात में एक बार फिर से the story of recording club part 168 लेकर के। इन दिनों थोड़ा सा रूटीन वापस से बिगड़ गया है। सुबह रिकॉर्ड कर लेता था मैं, वो बहुत ही शानदार रूटीन हुआ करता था मेरा, लेकिन अभी कार्यक्रम भी कुछ ज़्यादा हो गए हैं तो इसीलिए मैनेज करने में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। बहरहाल आपको कहानी सुनने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, इस बात का वादा है। तो साथियों, उदयपुर कन्वेंशन की यात्रा अब लगभग अपने अंतिम पड़ाव में है और आप सबने देखा होगा कि बहुत ही उतार चढ़ाव से भरी हुई ये पूरी यात्रा रही। कई सारे मोड़ आए, लेकिन हर जगह उन मोड़ का तोड़ भी निकलता गया। ऐसे ही एक मोड़ पर साथियों जीके कंपटीशन चल रहा था। अली भाई उसको बहुत अच्छे से संभाल रहे थे, उनके साथ विनोद भाई और बाकी की टीम भी लगी हुई थी और सामने खेलने वाली जीके कंपटीशन को खेलने वाली टीम्स भी थी। और तीन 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 चार तीन चार के हिसाब से एक टीम में तीन लोग या कहीं कहीं चार लोग भी, इस तरह से कुछ चार पांच टीमें फाइनल राउंड में पहुंची थी। और 31 दिसंबर 2017 को रविवार के दिन जब सुबह वित्तीय प्रबंधन पर एक सेशन चल रहा था मुख्य पंडाल में, तभी दूसरी तरफ एक गार्डन में ये जीके कंपटीशन का फाइनल राउंड चल रहा था। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, सारी सुविधाएं मुख्य पंडाल में थीं, जैसे कि जो आवश्यक होती हैं किसी कार्यक्रम के लिए, माइक इत्यादि। तो यहाँ पर माइक की व्यवस्था नहीं थी, होती भी कैसे? अली भाई ने कोई प्रश्न पत्र भी तैयार नहीं किया था क्योंकि उसकी उन्हें ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई और किसी को भी नहीं हुई। इनफैक्ट उन्होंने प्रश्न ही इतने शानदार जानदार तरीके से पूछे कि किसी को कोई डाउट नहीं हुआ, किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई। और जिसको जो प्रश्न चाहिए, यानी आ, किसी ने अगर खेल चुना है तो उसको खेल का प्रश्न, किसी ने साहित्य चुना है तो उसको साहित्य का, किसी ने इतिहास चुना है तो उसको इतिहास का, मतलब हर दृष्टिकोण से अव्वल दर्जे का ये कंपटीशन चल रहा था।
ऐसे में एक जगह आकर के मामला अटक जाता है। मामला ये था कि कोई प्रश्न पूछा अली भाई ने, एक टीम के एक सदस्य ने सुना कुछ और, और उन्होंने जो सुना उस सदस्य ने या उस प्रतिभागी ने जो सुना उसने उसके हिसाब से उत्तर दे दिया। किसी ने ध्यान दिया हो या ना दिया हो, अली भाई का ध्यान गया कि अरे भाई आप क्या उत्तर दे रहे हैं, आपका ये गलत है, नहीं माना जाएगा। उसने कहा क्यों? अली ने कहा प्रश्न देखिए ध्यान से सुनना सुना नहीं आपने। उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं जो कह रहा हूँ वही सही है। तो विनोद जी ने, अली ने, सबने जो वहाँ पर लोग मौजूद थे, जैसे हमारे वॉलंटियर्स जितने भी थे, चाहे वो मतलब कोई भी हो, जयवंती मैडम वगैरह, किसी ने भी, सबने ये समझाने की कोशिश, भाई ऐसा नहीं है, बल्कि इनफैक्ट जो खिलाड़ी थे उन्होंने भी ये समझाया। तो लेकिन वो नहीं माने भाई साहब। वो युवा विद्यार्थी कॉलेज के, युवा जोश, उन्होंने तो कहा ये तो चीटिंग हुई है साहब हमारे साथ, ये गलत हुआ है हमारे साथ। अच्छा, मुझे कुछ नहीं पता इस बात का, मैं तो इधर वित्तीय प्रबंधन सुन रहा था, और मेरे ख्याल से और सीनियर साथियों को भी कुछ नहीं पता, अर्पण जी सर वगैरह को भी शायद नहीं पता चला होगा, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। और इधर माहौल बनना शुरू हो गया कि हम तो जा रहे हैं, हम तो वॉकआउट कर रहे हैं, हम तो ये है वो है, मतलब पता नहीं क्या क्या। और उस उनके साथ में एक बंदा था, उसको मोमेंटो भी था वॉलेंटियर का, क्योंकि समापन समारोह होने था, होना था वित्तीय प्रबंधन के बाद में तो, और मोमेंटो में उसका नाम था और इनका किसी में इनाम था, शायद सांत्वना पुरस्कार या ऐसा कुछ इनको लगा था। तो इधर ये सारा घटनाक्रम हुआ, उधर भाई उन लोगों ने बैग पैक किया, सामान समेटा, अपने कमरे में जाकर के बैठ गए, विचार विमर्श होने लगा उनका, इधर उधर और लोगों से बातचीत करने लगे और तमाम तरह की बातें, मतलब उनके आसपास के लोगों में, ये करेंगे वो करेंगे, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। भाई सबने कहा यार जब गलती नहीं है तो फिर चिंता काहे की करनी।
है ना? जितने काम होता कुछ ज़्यादा बनाया।
तो इधर जब समापन समारोह चल रहा था, संचालन नहीं कर रहा था। समापन समारोह दोस्तों recording club यूट्यूब चैनल पर मौजूद है, उसका भी लिंक हालाँकि ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा, आज तो नहीं कल करूंगा,
दीपक
आप सुनिएगा, उसमें भी गला बहुत ख़राब है। समापन समारोह में मैं पुकार रहा हूँ, जब लिस्ट देखी जा रही थी, कहाँ है भाई, कहाँ है, कहाँ है, पता चला वो तो नहीं है, और किसी ने बताया वो तो वॉकआउट कर रहे हैं। ऐसी ऐसी घटना वहाँ पे मुझे पता चली। अरे मैंने कहा ये क्या बात हुई, ऐसा कैसे हो सकता है यार, अपने मंच से कोई इस तरह से जाए तो ये तो अच्छी बात नहीं है।
जब ना जब सभी लोग भारत माँ की जय वंदे मातरम बोल रहे थे एक बच्चा
मैं गया, बात की, उसको समझाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं माने।
नाइनटीन
जो भी श्रीमान जी थे वो नहीं माने।
नाइन
नाइनटीन फोर्टी टू की। अभी क्या चल रहा है? टू थाउजेंड ट्वेंटी।
मज़े की बात देखिए दोस्तों, उसके साथ के जो बंदे थे उनसे भी मैंने अलग से बात की। मैंने कहा भाई ये बताओ तुम लोग, तुम भी साथ में थे, ये है क्या विषय?
जुलूस निकलता है
वो बोले कि सर ये तो वही है, अपना अधिकार जमाने वाली बात है, हमारा हमारा मोमेंटो भी नहीं लेने दिया जा रहा है, और ऐसा ही है हाल, हमने कई जगह देखा है ऐसा ही होता है इनके मामले में
जुलूस निकलते हैं। जुलूस कहते हैं। हाँ वो हाँ तो डीजे बजता है तब डीजे तब डीजे लोग बोलते थे।
कि इनका रवैया ऐसा ही रहता है। यानी उन्होंने भी कहीं ना कहीं ये माना कि
बच्चा स्कूल में भी तैयार हुआ
ये मुद्दा इतना बड़ा नहीं था जिसको बड़ा बनाने का प्रयास किया गया।
जिंदाबाद जिंदाबाद किया जाता पुलिस वालों ने। पुलिस कौन थी? अंग्रेज़ थे।
क्या होता है साथियों, सार्वजनिक मंच पर कई बातें यूं ही बोलनी पड़ती हैं, आ, मतलब
फिर उसको मारा तो
बगैर विशेष उल्लेख किए।
मारा नहीं वो भारत माता की जय
तो कुल मिलाकर के ये एक ऐसा वाकया था जो अच्छा नहीं लगा, दुख हुआ अनावश्यक। फिर अली से भी बात की मैंने, खुद ने भी। अली ने कहा सर ये सारा मुद्दा था। विनोद जी से भी बात की, विनोद जी ने भी यही कहा। तो फिर आखिरकार निष्कर्ष यही निकला, ठीक है भाई, अब जो जाने वाला है उसका क्या कर सकते हैं। मज़े की बात देखिए, उसी बंदे का क्लास साथी आज तक recording club का हिस्सा है, और हिस्सा है, भरपूर तरीके से हिस्सा है। कई कार्यक्रमों में अपनी भूमिका भी वो दर्ज कराते हैं और हमारे साथ रहते हैं हर कार्यक्रम में, उन्हीं के मित्र। क्यों? क्योंकि उन्होंने गलत को गलत और सही को सही समझा। वो भी हुआ है, उन्हीं के क्लास साथी हैं, लेकिन उन्हें ज़रा भी ऐसा नहीं लगा। उन्होंने भी अपने तरीके से पता किया, हालांकि उनको भी आना था इस कन्वेंशन में, वो नहीं आ पाए।
तो इस तरह से हो जाता है दोस्तों। अब इकतीस तारीख का दिन, सबके जाने का दिन, सुबह का सत्र, समापन समारोह समापन समारोह में पुरस्कार वितरण। कई लोगों के मन में प्रश्न आ रहे होंगे, पुरस्कार राशि क्या थी? तो मुझे याद तो ठीक से नहीं है, लेकिन इकतीस सौ, ग्यारह सौ और इक्कीस सौ शायद रही होगी, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड को। और सांत्वना अगर किसी को दिया होगा किसी में तो वो शायद फाइव हंड्रेड रुपीज़ रहा होगा, लेकिन मुझे ठीक से याद नहीं है, ये मैं यहाँ पर क्लियर करता चलूँ। और इस बारे में मैंने कुछ रिकॉर्ड वगैरह भी चेक नहीं किया, ऑडियो भी चेक नहीं किया कोई। समापन समारोह वाले कार्यक्रम को मैं भी सुन लूँगा, अगर उसमें कहीं बोला हुआ होगा तो स्पष्ट हो जाएगा। बहरहाल कल्चरल इवनिंग में जो कुछ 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 जो कमियां रह गई थी उनको दुरुस्त करने का प्रयास भी किया गया समापन समारोह में। जैसे एक शालिनी मंगल थी, उन्हें हम अवसर नहीं दे पाए थे, तो यहाँ पर उनको एक कविता सुनाने का मौका मिला। नेहा पावस्कर जी को मौका नहीं मिला था, उन्हें भी मिला। और <laughs> उनका एक डायलॉग मुझे आज भी याद आता है समापन समारोह में कि मेरा यही मोबाइल नंबर है पिछले 2000 सालों से। <laughs> उपाध्याय जी, शिवशंकर उपाध्याय जी, जिन्हें आपने कल काव्यांजलि में सुना, और ये recording club के पुष्कर कन्वेंशन से लगातार आ रहे हैं, लेकिन सही मायने में उनकी लेखनी से मैं उदयपुर कन्वेंशन में ही परिचित हो पाया था। उदयपुर कन्वेंशन में उन्होंने धारा 370 पर अपनी कविता सुनाई थी और जो कि सबको बड़ी पसंद आई थी। हालांकि अब तो न उस धारा की ज़रूरत है, न उस कविता की ज़रूरत है, लेकिन वो कविता उनकी सबको बड़ी पसंद आई थी और समापन समारोह का एक मुख्य आकर्षण का केंद्र रही थी वो कविता। इसमें हमारे कार्यक्रम के अतिथि झोलावास जी थे, सुनीता मैडम थी, बाकी हमारे अपने परिवार के सदस्य तो थे ही थे सारे। वो सब आप समापन समारोह में भी सुन सकते हैं। जिस जिसका जो जो योगदान रहा, सबसे बड़ी बात उनका भी उल्लेख किया गया है इस समापन समारोह में। उसका लिंक मैं शेयर करूंगा तो आप लोग सुनिएगा, टाइम निकाल करके, डबल स्पीड करके सुनिएगा बेशक। मेरी आवाज़ हालांकि बहुत ख़राब आ रही है उसमें। तो ये सारा घटनाक्रम कुल मिलाकर के इस उदयपुर कन्वेंशन का रहा।
हाँ कई साथी कार्यक्रम के बाद घूमने फिरने निकल गए थे, वो भी आने लगे, आते रहे। और कुछ साथी ऐसे भी थे जिनकी ट्रेन अगले दिन थी, या यूँ कहें अगले वर्ष थी, क्योंकि इकतीस दिसंबर था तो कई साथियों की ट्रेनें जो हैं वो एक, एक जनवरी को थी। ज़ाहिर सी बात है, जाना सभी को था, जाना मुझे भी था, जाना हमारे जो रीडर्स थे उन सबको भी था, लेकिन किसी को तो ज़िम्मेदारी लेनी पड़ती है ना दोस्तों। कार्यक्रम सफलतापूर्वक समाप्त हो जाने के बाद, सबके चले जाने के बाद हम कुछ लोग रह गए। और यहाँ पर मैंने आपको पिछले दिनों एक बात बताई थी कि एक फरिश्ता मिला हमें फिरोज़ भाई के रूप में। उनका भी बड़ा योगदान रहा इस कन्वेंशन में। वो योगदान क्या था जिसको हम इतना विशेष मानते हैं? क्या मतलब किसी अनुभवी व्यक्ति से भी एक छोटी सी गलती हजारों रुपए का नुकसान करा सकती है? ये सब अब इंतज़ार कीजिए। The story of recording club part 169 का बाकी यूट्यूब चैनल पर तमाम वीडियोस आपका इंतज़ार कर रहे हैं, सुनिएगा, अपनी प्रतिक्रियाएँ दीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, आपकी यादें हों तो आपकी यादें इस कमेंट बॉक्स में साझा कीजिएगा, जैसा कि हमारी सृष्टि मोहित भाई लगातार कर रहे हैं। तो आप सबका भी इंतज़ार है, आप न जाने कहाँ छुपे बैठे हैं। अच्छा, एक मज़े की बात बताऊँ, कुछ कभी-कभी कुछ साथी मुझे ऐसे भी मिलते हैं, अरे सर हम कमेंट करेंगे, हम वॉइस मैसेज करेंगे तो लोग हमें चिढ़ाएंगे। अरे भाई, मैंने कहा ये थोड़ा स्पष्ट करिए, क्या चिढ़ाएंगे? नहीं कि तुम तो recording club के सदस्य हो। तो मैंने कहा यार इसमें पाप थोड़ी किया है, recording club के सदस्य हो तो। तो फिर आगे से आगे बातें निकल, नहीं नहीं तुम तो संदीप के साथ हो। अरे भाई तो संदीप क्या कोई भस्मासुर हो गया? तो आप लोग तो कम से कम इस दुविधा से बाहर आइए और अपना प्यार बरसाइए, आप सबको सुनाइए अपनी बात, अच्छी बुरी जो भी है। तो ये मतलब समझ में नहीं आता है, मैं बड़ा सोच में पड़ जाता हूँ कि यार कुछ करना भी मुसीबत, कुछ नहीं करना भी मुसीबत, तो इंसान करे तो करे क्या। चलिए बहरहाल मिलते हैं कल, नमस्कार।
13%. Selected. 59 0. Record. Button. 1456. Record. Button.